बुद्धी निदान अभैकुमार की सामदाम भेद और फिर अंत में कोई उपाय न हो तो दंड नीती ये हमने पिछले भाग में जाना था। अभैकुमार ने बिना युद्ध की ये ही चंडप्रद्योत राजा को परास्त कर दिया था। इसलिए कहते हैं कि बुद्धी हो तो अभैकुमार जैसी हो। राजा की यह गोशना सुनकर सभा में एकदम सन्नाटा सा छा गया। एक भी वेक्ती राजा की इस आग्निया को शिरोधारे करने के लिए तयार नहीं हो पाया। परन्तु अभै को अपने जाल में फसाना दुशकर कार्य है। चारो प्रकार की बुद्धी के बंडार अभैकुमार को बंदी बनाने की बाद बिलकुल असंभव सी लगती है। काफी समय बीतने के बाद राजसभा में से रत्नमंजरी नाम की वेश्या खड़ी हुई और बोली कि राजन इस भगिरत कार्य के लिए आप मुझे आग्निया करे। मैं शीग रही अभैकुमार को बंदी मना कर आपकी सेवा में उपस्तित कर दूँगी। की पूर्ती राजकोश में से की जाएगी। रत्नमंजरी वेश्या ने राजा की आग्निया शिरोधार्य की। अपने भवन में आने के बाद वह वेश्या सोचने लगी कि अभैकुमार पुरुशों की बहत्तर कलाव में निपुन है। तता वह सतद सर्वत्र सावधान रहता है। एक चुटकी मात्र में वह कैसी भी जटिल समस्याओ का समाधान कर लेता है। वह हाजिर जवाब है। ऐसे बुद्धी शाली को किस उपाई से ठगा जाए। इस प्रकार सोचते बिजली की तरह उसके दिमाग में विचार आ गया। हाँ, अभैकुमार जैन धर्म का परम उपासक है। देव और गुरु के वचन में उसे अपूर्वशद्दा है। अपने समान धर्मी साधर्मिक को देखते ही वह किसी प्रकार की कसर नहीं छोड़ता है। उनकी भक्ती के लिए वह अपना सर्वस्वन योचावर करने के लिए भी सदैव तयार रहता है। अन्य किसी भी उपाय से अभैकुमार को ठगना संभव नहीं है। परन्तु उसे धर्म बुद्धी से अवश्य ठगा जा सकता है। इस प्रकार विचार कर जैन धर्म के प्रातमिक आचार विचार और विहवार को जानने के लिए वह सूव रत्ता साधवी जी के पास पहुंच गई। साधवी जी को वंदन आदिकर वह नियमित रूप से उनका उपदेश आदि सुननने लगी। इस प्रकार निरंतर संपर्क से वह शावकोचित आचार विचारों में एकदम निपुन बन गई। रत में आरूड होकर राजगरही नगरी के बार पहुंच गई। उसने नगर के बाहर योग्य भूमी में अपना डेरा डाल दिया। उस कपटी श्राविका ने राजगरही नगरी के मंदिरों की चैत्य परिपाथी प्रारंब की। वह प्रते दिन प्रभू पूजा की प्रते वंदन आदी भाव पूजा करने लगी। जपर्दस भाव वाले भक्त की तरह अपने मन वचन और काया को एकागर कर वह प्रभू के सामने इस प्रकार मधूर कंट से स्तुति स्तवन गाती कि सुनने वाले भी उस समय भक्ती में तलीन हो जाते और कहते कि इसने अपन कहकर उसने जिन मंदिर में प्रवेश किया। उसके बाद वह भाव से अंदर भक्ती करने लगी। इसी समय अभेकुमार ने भी प्रभू पूजन के लिए मंदिर में प्रवेश किया। कप्टी शाविका के हाव भाव भक्ती में तनमयता अभेकुमार ने देखे। द्रव् इस प्रकार विचार कर अबैकुमार ने कहा कि बहन आपका आगमन कहा से हुआ है। इस प्रकार सोचकर अबैकुमार ने कहा कि बहन जिनमत से वासित अंतकरन वाले का तो यही जवाब होता है। इस प्रमशह मैंने योवन वय में प्रवेश किया। मानब जीवन की सच्ची सफलता और सार्थकता सैयम जीवन के सुईकार और उसके पालन में ही है। यह सब कुछ जानते हुए भी मो की पराधीनता के कारण वसुदत नाम के श्रेश्टी पुत्र के साथ मेरा पाने ग्रहन हुआ। विश मिश्रित मोदक तूले संसार के भोग सुको का अनुभव करते हुए कुछ काल व्यतीत हुआ और कुछी वर्षो बाद मेरे पती की मृत्ती हो गई। पती की मृत्यू के बाद अब तू अपना शेश जीवन विशेश प्रकार से धर्म आराधना में व्यतीत कर सकती है। शुप दिन मैं तिर्थ यात्रा के लिए निकल पड़ी। शत्रुन जय महातिर्थ की यात्रा कर मैं पार्षनात और सुपार्षनात की कल्यानक भूमी काशी में गई। उस भूमी की स्पर्षना कर चंद्रावती गई वहां चंद्रप्रभः स्वामी के दर्शन किये चंद्रावती नगरी में मैंने सुना कि राजग्रई नगरी में जैन धर्म उन्नती के शिकर पर है वहां महावीर प्रभु के परम भक्त श्रैनिक न्यायवनीती से राजिका प अबाग्या है कि सुना तो एक था पर यहाँ सबाया देखा आपके दर्शन कर मेरा जीवन सफल हो गया है धर्मबंदू आप दीर्ग जीवी बने और दीर्ग काल तक जिन शासन की सेवा करते रहे कप्ती शाविका के इन वचनों को सुनकर अबैकुमार ने कहा कि बहन आज मु अबैकुमार ने कहा कि आज उपवास है तो कल मेरे घर पारना करना होगा कप्ती शाविका बोली कि मंतरिश्वर तपस्वी को पारने की चिंता नहीं करनी चाहिए पारने का विचार करने से तो तपस्वी तब के फल को भी हार जाता है अबैकुमार ने कहा कि लेकिन आपकी बक्ति का लाब मुझे फिर कब मिलेगा आप जैसी तपस्विनी की भक्ति करने से तो मेरे भी तब के अंतराय दूर होंगे कप्टी शाविका बोली कि मंतरिश्वर मुझ में बहयोग्यता नहीं है फिर भी आपका अती आगर है तो साधर्मिक के नाते आपके आगर को मेटाल नहीं सकती मैं कल आपके घर आने की भावना रखती हूँ इस प्रकार कहकर वह कप्ति शाविका राजग्रही नगरी के बाहर अपने तंबू में चली गई और अभैकुमार भी अपने महल में चले गई दूसरे दिन तपस्विनी शाविका के पाढ़ने के लिए अभैकुमा करने लगी कल पकल प्यकालाती क्रम भेल संभेल आदी की सुक्ष्म जानकारी को देख अभैकुमार भी खुब प्रभावित हो गया अभैकुमार बोजन में जब मिठाई परोसने लगा तो वह बोली कि जब तक समिच शिकर जी की यातरा नहो तब तक मुझे सभी मिठाई का दूद परोसने लगा तो बोली कि जब तक मैं दिक्षा अंगिकार न करू तब तक मैंने दूद विगाई का त्याग किया है। अबैकुमार ने उसके आमंतरन को सुईकार लिया। दूसरे दिन अबैकुमार उस कप्ती श्राविका के तंबू में गया। वैश्या ने अबैकुमार को ले जाने के लिए सारा शड्यंत्र रच दिया था। थोड़ी ही देर में अबैकुमार को नशाच चड़ने लगा। वे बेहोश होकर भूमी पर ढल पड़े। उस वैश्या ने अपने तंबू के पिछले भाग में रत तैयार ही कर रखा था। अबैकुमार मूर्ची तवस्ता में थे। कुछी दिनों में वहरत उज्जैनी पहुंच गया। उस वैश्या ने चंड़ प्रत्योत राजा को समाचार भिजवा दिये। ततकाल अबैकुमार को बंदी बना दिया गया। कैद में डालने के बाद अबैकुमार होश में आये। वे सोचने लगे कि मैं यहां कैसे आ गया। जब अबैकुमार को पता चला कि एक वेश्या द्वारा धर्म के नाम पर ठगी कर उन्हें लाया गया है तो उन्हें बड़ा खेद हुआ। उन्होंने राजा चंड़ प्रत कार्मomet्या्ट के साथ ऐसा कोछ होता है तो उसका धर्म के उपर से विश्वा सुच जाता है। अबहें कुमार को दुक हुआ था लेकिन धर्म के उपर शध्या जर्डा से भी कम नहीं हुई थी। एक तरह से देखे तो धर्म के नाम पर कोई ठग ले तो उसमें धर्म की ड् वो हम जानेंगे अगले भाग में देखने के लिए आपको जैन मेडिया यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करना होगा आप हमें फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं परमात्मा के आगया विरुद कुछ भी कहा हो तुम्हें चामी दुकडं जै जिन्शासन जै महावीर